मेरे प्यारे देशवासियो, mann ki baat की सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें मुझसे ज्यादा आप सबका योगदान रहता है। अभी मैंने माइगोव में एक पोस्ट देखी जो चेन्नई के थिरु R. Guruprasad जी की है। उन्होंने जो लिखा है वो जानकर आपको भी अच्छा लगेगा। उन्होंने लिखा है कि वो mann ki baat programme के रेगुलर लिस्टेनर हैं। गुरुप्रसाद जी की पोस्ट से अब मैं कुछ पंक्तियाँ कोट कर रहा हूँ। उन्होंने लिखा है, जब भी आप Tamil Nadu के बारे में बात करते हैं तो मेरा इंटरेस्ट और भी बढ़ जाता है। आपने तमिल भाषा और तमिल संस्कृति की महानता, तमिल त्योहारों और Tamil Nadu के प्रमुख स्थानों की चर्चा की है। गुरुप्रसाद जी आगे लिखते हैं कि mann ki baat में मैंने Tamil Nadu के लोगों की उपलब्धियों के बारे में भी कई बार बताया है। थिरुकुरल के प्रति आपके प्यार और थिरुवल्लुवर जी के प्रति आपके आदर का तो कहना ही क्या। इसलिए मैंने mann ki baat में आपने जो कुछ भी Tamil Nadu के बारे में बोला है उन सबको संकलित कर एक ईबुक तैयार की है। क्या आप इस ईबुक को लेकर कुछ बोलेंगे और इसे नमो ऐप पर भी रिलीज करेंगे? धन्यवाद। ये मैं गुरुप्रसाद जी का पत्र आपके सामने पढ़ रहा था। गुरुप्रसाद जी, आपकी ये पोस्ट पढ़कर बहुत आनंद आया। अब आप अपनी ईबुक में एक और पेज जोड़ दीजिए। नान तमिल कला चाराक्तिन पेरिय अभिमानी, नान उलगतलय पलमयान तमिल मोलियन पेरिय अभिमानी। उच्चारण का दोष अवश्य होगा, लेकिन मेरा प्रयास और मेरा प्रेम कभी भी कम नहीं होगा। जो तमिल भाषी नहीं है उन्हें मैं बताना चाहता हूं, गुरुप्रसाद जी को मैंने कहा है, मैं तमिल संस्कृति का बहुत बड़ा प्रशंसक हूं। मैं दुनिया की सबसे पुरानी भाषा तमिल का बड़ा प्रशंसक हूं। साथियों, हर हिंदुस्तानी को विश्व की सबसे पुरातन भाषा हमारे देश की है, इसका गुणगान करना ही चाहिए, उस पर गर्व महसूस करना चाहिए। मैं भी तमिल को लेकर बहुत गर्व करता हूं। गुरुप्रसाद जी, आपका ये प्रयास मेरे लिए एक नई दृष्टि देने वाला है, क्योंकि मैं mann ki baat करता हूं तो सहज सरल तरीके से अपनी बात रखता हूं। मुझे नहीं मालूम था कि इसका ये भी एक एलिमेंट था। आपने जब पुरानी सारी बातों को इकट्ठा किया तो मैंने भी उसे एक बार नहीं बल्कि दो बार पढ़ा। गुरुप्रसाद जी, आपकी इस बुक को मैं नमो ऐप पर जरूर अपलोड करवाऊंगा। भविष्य के प्रयासों के लिए आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं।